वेज ग्राफ्टिंग पर्फॉर्म करने के बाद करीब करीब 15 से 21 दिन के बीच में इसमें बड निकलना शुरू हो जाता है जैसा कि किसान भाईयों को हम दिखा देना चाहते हैं और बड निकलने के बाद ये कैब जो है इसको हटा दिया जाता है जैसा कि आप देख रहे हैं ये छोटा-छोटा हरा-हरा ये बड निकल चुका है ये इधर देखें ये बड निकल चुका है ये ही आपको लीफ बनेगा लीफ बनने के बाद ये प्लांट करीब करीब छे से साथ महने हम लोग फिल्ड में रखते हैं हाडनिंग के लिए उसके बाद ये सेलेबुल कंडिशन में आ जाता है आप देख सकते हैं ये जनवरी महने का है 15 से 20 दिन पहले हम लोग इसका वेज ग्राप्टिंग किये थे और मैं दिखा देना चाहता हूँ जो कि नौहमबर में किये हैं ये नौहमबर में जो किये हैं उसकी स्थिती आप देख सकते हैं उसमें करीब करीब 10-12 लीफ भी आ चुका है और मैं दिसंबर वाला भी दिखा देना चाहता हूँ वो आप देखें दिसंबर महने में जो किय हैं करीब करीब इसमें 6 से 7 लिफ आ चुका है तो आप देख सकते हैं नोहंबर का और दिसंबर का और 15 दिन पहले जो हमने जनवरी में किया है उसका और आज की इस्तिती जो हमने करके आपको दिखाया इससे ये साबित होगा कि वेज ग्राफ्टिंग कूटी से जो कि चाइनी करना चाहते हैं कि वेज ग्राफ्टिंग करके ही अम्रूद के पौदयों का प्रवर्धन करना शुरू करें अगर आपको जानकारी नहीं है तो हमारे भिहारकृष्री महाविध्याले या भिहारकृष्री विश्विध्याले के प्रांगन में आकर हमाले मालियों दुआरा आप इसको सीख सकते हैं और हम सिखाने के लिए ततपर हैं जो भी किसान भाई चुक हैं वो किर्पिया यहां आएं और यह तकनीक का जानकारी हमसे ले सकते हैं धन्यवड़ा